प्रायोगिक निर्धारित प्रांचलों के संदर्व में किसी अड़के निरूपन के लिए एक लूई सनचना कई बार प्रयाप्त नहीं होती है ठीक है किसी भी अण के निरूपन के लिए जो आप लोई सरचना बनाते हैं उसका एक इस्ट्रक्चर जो है कि ठीक है प्रायोगीक निर्धारन प्रांचलों के संदर्व में कई बार प्रयाप्त नहीं होता है प्रयोग के द्वारा इस्ट्रक्चर के बारे में जो रिजल्ट आया है उस रिजल्ट को लुई सरचना के द्वारा रिप्रेजेंट करना एक इस्ट्रक्चर से संभव नहीं हो पाता है कई बार ऐसा देखा गया है ठीक है प्रायोगिक निधारित प्रांचलों के संदर्भ में किसी अड़ के निरूपण के लिए एक लूई सनचना कई बार प्रयाप्त नहीं होती है जैसे ओजोन अड़ को निमलिखित दो सनचनाओं फस्ट और सेकेंड द्वारा समान रूप से निरूपित किया जा सकता है अगर ओजोन ओध्री अड़ का इस्ट्रक्चर बनाया जाए लेविस इस्ट्रक्चर तो उसको हम दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं पहला देखें फस्ट और सेकेंड यह दो तरीका है ओजोन को रिप्रेजेंट करने का पहले में आप देखें आक्सिजन आक्सिजन के बीच में सिंगल बंद है और इस आक्सिजन और इस आक्सिजन के बीच में डबल बंद है तेके बंद दूरी देखा जाए तो जब सिंगल बंद है तो बंद दूरी 148 पिको मिटर है डबल बंद है तो बंद दूरी 121 पिको मिटर है तो यह एक फर्स् अभी इस आक्सिजन के बीच में हो गया है और एक बंद जो है इस आक्सिजन के बीच में हो गया है ठीक है तो ओजोन अरुकी सनचना को हम इस दो रूप में ब्यक्त कर सकते हैं दोनों ही सरचनाओं में एक आक्सिजन आक्सिजन के बीच में सिंगल बंद दिखाये गया है तथा एक आक्सिजन आक्सिजन के बीच में डबल बंद को दिखाये गया है ठीक है दूरी की अगर बात की जाए तो आक्सिजन आक्सिजन सिंगल बंद जब है और आक्सिजन आक्सिजन जब डबल बंद है तो इनकी लंबाईया क्रमसर 148 पिको मिटर और 121 पिको मिटर है ठीक है लेकिन हमें प्रयोग द्वारा क्या रिजल्ट मिलता है प्रयोग के द्वारा यह देखा गया है कि ओजोन अड़ में दोनों आक्सिजन आक्सिजन आबंधों की लंबाई एक समान होती है यह आक्सिजन आक्सिजन जो दोनों तरफ बंद बन रहा है इधर भी और इधर भी इन दोनों तरफ बंद की लंबाई क्या होती है? समान होती है 128 फीको मिटर होती है ठीक है? आक्सिजन आक्सिजन एकल तथा दुई आबंद समान आबंद लंबाईया 148 और 121 फीको मिटर है लेकिन प्रियोगों द्वारा ग्यात होता है कि उजोन अड़ में दोनों आक्सिजन सिंगल बंद आक्सिजन आबंदों की लंबाईयां एक समान 128 फीको मिटर होती है अता उजोन के अड़ में आक्सिजन आबंद एकल तथा दुई आबंदों का मध्यवर्ती होता है आक्सिजन आक्सिजन के बीच में जो बंद होता है वह न तो सिंगल बंद होता है न तो डबल बंद होता है दोनों का मध्यवर्ती होता है अता लुईस सनचना फर्स्ट और सेकेंड में से कोई भी एक सनचना ओजोन अड़कों निरूपित नहीं कर सकता है उप्यूक्त लुईस सनचनाओं के द्वारा फर्स्ट और सेकेंड के द्वारा एक सनचना ओजोन अड़कों निरूपित नहीं कर सकता है औजोन जैसे अड़ों की वास्त्री सनचना को असपष्ट करने के लिए अनुराद संकल्पना प्रस्तावित किया गया है जब किसी अड़ो के इस्टक्चर को एक इस्टक्चर के दोरा नह रिप्रेजेंट किया जा सके एक से अधिक स्टक्चर की जरुवत पड़े तो ऐसे अड़ों को रिप्रेजेंट करने के लिए अनुनाद संकल्पना का यूज किया जाता है रेजोनेटिंग कंसेप्ट का प्रियोग किया जाता है ठीक है स्टेंस अब आप देख रहे हैं कि यह जो दूरी है वो 128 पीकोमीटर दोनों तरफ है यहाँ पे रांग छप गया है 148 है लेकिन यहाँ पे 128 होना चाहिए ठीक है 128 होना चाहिए दोनों तरफ का बांड लेंद बराबर होनी चाहिए 128 पीकोमीटर इधर भी और 128 पीकोमीटर इधर भी जो न तो सिंगल बंद का बाढ़ लें थै और न तो डवल बंद का बाढ़ लें थै दोनों के बीच का है तीक है आप पड़ रहे हैं अनुनाद सनशनाओं के बारे में решonating structure के बारे में ठीक है आपको बताया गया कि प्रायोगिक निर्धारित प्रांचलों के संदर्व में किसी अड़ के निरूपण के लिए प्रयोगों के द्वारा जो हमें रिजल्ट प्राप्थ हुआ है उस तरह का रिजल्ट जो है हम जो है एक लुईस इस्ट्रक्चर के द्वारा प्राप्थ कर लें या किसी एक इस्ट्रक्चर के द्वारा संभव नहीं है इसके लिए हमें उस अड़ की एक स्याधिक इस्ट्रक्चर बनाने की जरूरत पड़ती है प्रयोगीक निधारित प्रांचलों के संदर्भ में किसी अड़ के निरूपन के लिए एक लुई सनचना कई बार प्रयाप्त नहीं होती है जैसे ओजोन अड़ को निमलिखित सनचनाओं फस्ट और सेकेंड द्वारा समान रूप से नुरूपित किया जा सकता है दोनों ही सनचनाओं में आक्सीजन सिंगल बंद आक्सीजन तथा एक आक्सीजन डबल बंद आक्सीजन उपस्थित है जिनकी लंबाईया आक्सीजन सिंगल बंद सिंगल की लंबाईया 148 पिको मिटर इसमें भी है और इसमें भी है आक्सीजन डबल बंद आक्सीजन की लंबाई इसमें भी 121 पिको मिटर है इसमें भी 121 पिको मिटर है लेकिन प्रयोगों के द्वारा ग्यात होता है कि ओजोन अलु में दोनों आक्सिजन आबंधों की लंबाईया एक समान होती हैं 128 पीकोमिटर होती हैं अता ओजोन अलु में आक्सिजन आबंध एकल तथा दुई आबंधों का मध्यवर्ती होता है अता उप्यूक्त लुई सनचनाएं जो फर्स्ट और सेकेंड हैं में से कोई भी सनचना ओजोन अलु कोन रुपित नहीं कर सकती है इसलिए इसका दो इस्ट्रक्चर बनाया गया है यह दोनों अनुनादी सनचनाएं कहलाती है इसके लिए आप देख रहे हैं यह तीर बनाया गया है जिसका एरो दोनों तरफ है यह दोनों इस्ट्रक्चर फर्स्ट और सेकेंड अनुनादी सनचनाएं हैं ओजोन जैसे अण की वास्तिक सनचना को अस्वष्ट करने के लिए अनुनाद संकल्पना को प्रस्तावित किया गया है अनार्सन कल्पना क्या होता है समझे ज्यान से इस कल्पना के अनुसार जब किसी अण को केवल एक लूई सनचना के द्वारा निरूपित नहीं किया जा सके तो समान उर्जा नाविकों की समान इस्थितियों तथा समान आवंदी तथा अनावंदी लेक्टान युगमों वाली कई सनचनाएं बहित सनचनाओं के रूप में लिखी जाती है और ना सनचना के अनसार जब किसी अनको केवल एक लूई सनचना के द्वारा निरूपित नहीं किया जा सके तो उस समय समान उर्जा नाविकों की समान इस्थिति तथा समान आवंदी तथा अनावंदी इलेक्टान युगमों वाली कई कौनिकल इस्ट्रक्चर को लिखा जाता है जैसे आप देख रहे हैं ओजून का दो इस्ट्रक्चर लिखा गया फर्स्ट और सेकेंड ठीक है क्योंकि उसके केवल एक इस्ट्रक्चर के दोरा सही तरीके से रिप्रजेंट नहीं किया जा सकता था तो यह आपका अनाथ कंसेप्ट है जिसके अनुसार जब किसी युण को केवल एक लुई सनचना दोरा निरुपित नहीं किया जा सके तो समान उर्जा नाविकों की समान इस्थिती तथा समान आबंदी तथा अनाबंदी लेक्टान युगमों वाली कई सनचनाएं विहित सनचनाओं के रूप में लिखी जाती हैं कोनिकल इस्टक्चर के रूप में लिखी जाती हैं इन विहित सनचनाओं का अनुनाद संकर यह जो कैनोनिकल इस्टक्चर बनाए गए हैं इनको मिला कर जो एक अनुनाद संकर बनता है रिजोनेंस हाइब्रिड बनता है वही अणकी वास्तविक इस्थित को निरुपित करत जिसको हम नहीं बना सकते हैं इन canonical अर्थाद बहित सनचनाओं का अनुनाद संकर और उनकी वास्तविक इस्तिती को निरुपेत करता है अता उजोन की उप्यूक्त दो सनचनाओं जो फर्स्ट और सेकेंड हैं उनकी विहित सनचनाओं है canonical structures हैं तथा उनका संकरित रूप जो है वह सनचना थ्री है उसकी वास्तित सनचना को निरुपेत करता है तो यह जो तीन structure आप देख रहे हैं बने हुए हैं इसमें उनका फर्स्ट और सेकेंड जो structure है यह इसकी विहित सनचनाओं है canonical structure है जबकि यह जो तीसरा structure आप देख रहे हैं यह उनका संकरित रूप है तो ओजोन अल की अनुनाद सनचना है फर्स्ट और सेकेंड वह दो भीत को निकल रूप दर्साते हैं जबकि सनचना तीन जो है वह अनुनाद संकर का रूप दर्साती है रेजोनेंस हाइब्रिट को दर्साती है ठीक है अनुनाद को दो सिरों वाले तीरों द्वारा दर्सा जाता है कार्बोनेट आयन तथा कार्बन डाई आक्साइड अनु अनुनाज सनचना के दो अन्य उदारण हैं जैसे उजोन का आपने देखा अनुनाज सनचना उसी तरह से कार्बोनेट आयन और कार्बन डाई आक्साइड अनु भी अनुनाज सनचना प्रदर्श्थित करते ह देख सकते हैं आप कार्बोनेट आयन को अगर देखा जाए पहले पहला उदारण CO3 2- कार्बोनेट आयन की सनचना की ब्याख्या अनुदाज द्वारा कीजिए तो कार्बोनेट आयन में आप जो है कार्बन तथा आक्सिजन परमाणों के मध्य दो एकल आवंद दो सिंगल ब को निरूपित करने के लिए और प्रयाप्त है फिगर आप देखें यह कार्बोनेट आयन का इस्ट्रक्चर है जिसमें कार्बन और आक्सिजन के बीच में सिंगल बंद को दिखाये गया है दो एकल बंद है यहां पे और यहां पे और एक कार्बन और आक्सिजन के बीच में कार्बन तथा अक्सिजन परमाड़ों के मद्य दो एकल आवंध है तथा एक दुई आवंध है यह जो लुई सनचना है यह कार्बनेट आयन के वास्तिक सनचना को निरूपित करने के लिए ओप्रयाप्त है क्योंकि इसके अनुसार तीन कार्बन अक्सिजन आवंधों की लंबाई भिन होनी चाहिए इस फीगर के अनुसार कार्बन और आक्सिजन की लंबाईयां क्या होनी चाहिए अलग-अलग होनी चाहिए परन्तु प्रायोगिक परड़ाम के अनुसार कार्बोनेट आयन के तीनो कार्बन आक्सिजन आबंदों की लंबाईयां समान होती है कार्बन आक्सिजन के बीच में जो आवंध लंबाई है वो तीनो बंद की लंबाई समान होती है अता कार्बनेट आयन की वास्तिक सनचना को निम्न लिखित तीन वहित सनचनाओं कैनोनिकल तीनो इस्ट्रक्चर के संकर रूप के रूप में दर्साया जाता है कार्बनेट का वास्तिक स्ट्रक्चर क्या होता है तो इन तीनों कैनोनिकल इस्ट्रक्चर वहित रूपों को मिला कर जो इस्ट्रक्चर तयार होगा वही कार्बनेट आयन का सही रूप होगा अनुनाद संकर रूप होगा ठीक है जिसमें कार्बन और आक्सिजन की लंबाईयां हर बंद की बराबर होंगे अब अगला है आपका कार्बन डाई अक्साइड और की सनचना की ब्याक्षा कीजिए तो कार्बन डाई अक्साइड और की सनचना की ब्याक्षा में आप देख सकते हैं कार्बन डाई एक्साइट के यणु में कार्बन आक्सिजन आबंद की लंबाई का प्रायोगिक मान जो आता है वो 115 पीको मीटर आता है कारबन और आक्सिजन के बीच में बांड लेंथ जो है आबंद की लंबाई का जो experimental result आता है वो 115 p.m. आता है सामान ने कारबन आक्सिजन दुई आबंद है तथा कारबन आक्सिजन त्री आबंद लंबाईयां जो हती हैं 121 p.m. तथा 110 p.m. होती है कार्बन आक्सिजन के बीच में अगर दो बंद है तो 121 पीको मिटर बांड लेंध आता है अगर कार्बन आक्सिजन के बीच में 3 बंद है तो 110 पीको मिटर आता है कार्बन डायक्साइड में कार्बन आक्सिजन आबंद की लंबाई 115 पीको मिटर अर्थात कारवन दोई बंद , notifyन आक्सिजन दोवद्ध ति पन टीन बंद की सामाने लंबाईयों के बीच में होती है तीखें प्रियोग के द्वारा जो क मा अक्सिजन के बीच में बंद लंबाई आ रही है वह एक स लूइस सनचना के अधार पर परदर्शित नहीं किया जा सकता है अता यह आवस्यक हो जाता है कि इसके लिए एक से अधिक लूइस सनचनाएं लिखी जाएं तथा कारबन डायक्साइट की सनचना इन विहित सनचनाओं इन कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स फर्स सेकेंड एंड संकर रूप में परदर्शित किया जाए तो जो सही स्ट्रक्चर होगा कारबन डायक्साइट का वह इन तीनों विहित सनचनाओं का हाइब्रिड रूप होगा संकर रूप होगा यह कारबन डायक्साइट का विहित रूप है जिसमें आप देख रहे हैं कि दो बंद और पिकोमीटर होती है, तीन बंद की लंबाई 110 पिकोमीटर होती है, लेकिन जो वास्तिक लंबाई प्रियोग द्वारा मिलता है वो 115 पिकोमीटर होता है, जो की दो बंद और तीन बंद के बीच का होता है, तो इस तरह से आपने देखा कि कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रियोग के के द्वारा जो सनशनाय बनती हैं वह एक दूसरे से मेल नहीं खाती है ठीक है इसके लिए आपको एक से अधिक structure बनाना पड़ता है जिनको वीच सनशनाय कहा जाता है canonical structures कहे जाते हैं और virginal structure जो होता है इन सभी structure का hybrid होता है जिनको बनाया नहीं जा सकता है अब देखते हैं आगे सामाने रूप से यह कहा जा सकता है कि अनुनाद जो है और को अस्थाई तुपरदान करता है resonance जो है वो molecule को stability परदान करता है अस्थाई तुपरदान करता है क्यों क्योंकि अनुनाद संकर की उर्जा जो है किसी भी भीत सनशनाओं की उर्जा से कम होती है जो hybrid structure होता है वो किसी भी canonical structure की तुलना में energy उसकी कम होती है ठीक है अनुनाद के कारण अनुनाद के कारण आवंधों के लच्छड जो है और सत्मान को प्राप्त करते हैं इस प्रकार ओजोन अड़ में अनुनाद संकर रूप जो थर्ड था उसकी उर्जा canonical रूप फर्स्ट और सेकेंड की उर्जा के मान से भी कम होता है ठीक है तो समाने रूप से आप कह सकते हैं कि अनुनाद जो है वो अड़ को अस्थाईत प्रदान करता है क्योंकि अनुनाद संकर की उर्जा किसी भी विष्ट सनचना की उर्जा से कम होती है अनुनाद के कारण आवंदों के लक्षन जो है औ о 120 मान प्रापत करते हैं इस प्रकार ओजून अड़ में अनुनाद संकर रूप थरड की उर्जा canonical रूप हश्ट और सेखेंड की उर्जा के मां नहीं होता है कि आपको इसम्रड रहे आपको याद रहे कि वास्तों में विहित सनज्ञ नाओं का कोई अस्तित्व नहीं होता है जो आप canonical structures बना रहे हैं जैसे उजोन का आपने दो बनाया कार्बोन डायक साइट का आपने तीन बनाया carbonate iron का तीन structure बना इसका कोई अस्तित्व नहीं होता है canonical structures का कोई अस्तित्व नहीं होता है ऐसा नहीं होता है कि अडु कुछ समय के लिए किसी वीज सनचना के रूप में उपस्तित रहता है तीक है ऐसा नहीं होता है कि अन जो है कुछ समय के लिए किसी canonical structure के रूप में उपस्तेत रहता है जबकि अन्य समय किसी दूसरी वही सनचना को अपनाता है या संभव नहीं है वही सनचनाओं में चला वयों अर्थात क्युटो तथा इनाल के मद्द पाय जाने वाले साम में जैसा कोई सामय नहीं होता है क्युटो इनाल जैसे रूप जो है इसमें नहीं पाय जाते हैं वास्तविक रूप में अड़ों की केवल एक सनचना होती है वास्तिक रूप में अड़ों की केवल एक सनचना होती है जो विहित सनचनाओं की अनुनाद संकर होती है जो canonical structure का resonance hybrid होता है उसे केवल एक Lewis सनचना के द्वारा परदर से नहीं किया जा सकता है जो hybrid structure होता है उसको केवल एक लूईस सनचना के द्वारा परदर सेथ नहीं किया सकता है ठीक स्टेंड्स तो यह था आपका अनुनाद सनचना के बारे में मिलते हैं नेक्स वीडियो में जहां अगला टापिक पढ़ा जाएगा मैं मनीज गुपता अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ वीडियो को लाइक करें सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यबाद दोस्तों